This is Renault Triber जो कुछ समय बाद इंडियन मार्केट पे अवेलेबल होने वाला है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके कुछ सीट मोड से, उसके बाद ओवरऑल फीचर्स के बारे में बात करेंगे। तो रेनो ने ट्राइबर में 4 प्रकार का सीट मोड अपने तरफ से रखा है, जिसमें पहला है 7 सीटर ट्राइब मोड। इसमें आप पूरे 7 सीटिंग कैपेसिटी का यूज़ करके पीछे बूट स्पेस आपको 84 लीटर्स का देखने मिलेगा। इसके बाद आता है 5 सीटर लाइफ मोड। इसमें आप 5 सीटिंग का कैपेसिटी जो रहेगा उसे यूज़ करके पीछे बूट स्पेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद थर्ड नंबर पे आता है आपका 4 सीटर सर्फ मोड। ये एक्चुअली उनके तरफ से मोड इसलिए रखा गया है कि कुछ लोग बीच जाना प्रेफर करते हैं, तो उनके लिए ये ऑप्शन रहेगा कि आप साइड में अपने सर्फिंग बोट यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद last and not the least आता है आपका 2 सीटर कैंप मोड। ये स्पेशली सिर्फ 2 लोगों के लिए है और ये 2 सीट ऑन रख के आप पीछे के पूरे बूट स्पेस को अपने कैंपिंग मटेरियल्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। Launching date का भी लोग काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं, तो मैं एक अप्रॉक्सीमेशन आपको डेट बता देता हूँ। अगस्त के थर्ड वीक से लेकर सितंबर के फर्स्ट वीक में आपको ये गाड़ी शोरूम में अवेलेबल हो जाएगा। ये एक 7 सीटर सब 4 मीटर MPV है जो मारुति सुजुकी अर्टिगा जैसी गाड़ियों से कम्पीट करने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके डिज़ाइन एलिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, चाहे आप फ्रंट के बारे में बात करें, बैक लुक या साइड लुक, हर चीज़ों को बेहतर मेंटेन करते हुए रेनो ने इस ट्राइबर को लॉन्च किया है। सेकेंड मोस्ट ये काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है, सो इंडियन फैमिलीज़ के नीड को समझ के ये सीटिंग कैपेसिटी या इसके बूट स्पेस को रेनो ने ट्राइबर में एक फर्स्ट हाई सेलिंग MPV के दौर पे ट्राइबर में उतारा है। इसका जो रूफ रेल है वो 50 kg के लोड्स बेयर कर सकता है, जो कि one of the added features Renault give for this Triber. सबसे बेहतर बात मुझे इस व्हीकल की ये लगी कि आपको ये अंडर 6 लाख कॉस्ट पड़ेगा, जो कि काफ़ी बेहतर डिसीजन है रेनो के द्वारा। I think ये एक रेवोल्यूशन का काम करेगा। So let's see in the market. इसमें आपको 1 लीटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने मिलेगा, जो कि 70 हॉर्स पावर से थोड़ा सा ज़्यादा पावर प्रोवाइड करता है। एकदम अप्रॉक्स नंबर पे जाएं तो 71 bhp at 6250 RPM आपको देखने मिलेगा। अब बात करते हैं इसके अलग फीचर्स के बारे में, तो फ्रंट काफ़ी बेहतर लुक प्रोवाइड करता है, जिसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलेंगे which is really good, और नीचे आपको DRL का सेटअप मिलता है। इसके अलावा ग्राउंड क्लियरेंस में भी काफ़ी समझदारी का काम करते हुए 182 mm का ग्राउंड क्लियरेंस रेनो ने ट्राइबर में प्रोवाइड किया है। वैसे ही आप इंटीरियर्स की तरफ आएंगे तो इंटीरियर्स काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री है। आपको पूरी तरह से एक प्रीमियमनेस जो इस लेवल के MPV में होना चाहिए वो आपको देखने मिलेगा, जिसमें आपको सेंटर मोस्ट मिडिल में 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है which is really good.
अब बात करते हैं बूट स्पेस के बारे में, तो of course this is 7 seater MPV। पीछे वाले दो सीट के फोल्डिंग के बाद ही आपको एम्पल ऑफ बूट स्पेस देखने को मिलेगा। तो जैसे ही दोनों सीट्स फोल्डिंग होती हैं तो आपको टोटल 625 लीटर्स का बूट स्पेस देखने मिलता है, which is really good. So this is a short video. Within 2 weeks मैं आपको इसके वीडियो फुटेज के साथ डिटेल्ड रिव्यू देने वाला हूँ। So stay connected to this channel.